व एल्कम टो एंब्रीषर लटिक के लास्स सो दोस्तो आज आपको बताएंगे इस ट्रक्वर्श माउन इस ट्रक्वर में इस ट्रिक्वर मैं ऐसे ऊपर यह से पार्टे ALet कि इस्ट्रय इंट आइघ सब्सक्रों आए इस गाइस गभाधिक स्क्रिश द्रॉल्व आई इसको बोलते है इगो तो इनको किस तरह के से क्लासिफाइब करते हैं किस तरह किस को बताते हैं तो आज बत करते हैं कि आईडी में क्या होते है आईडी में एक पेशन्ट है इसमें अगर आईडी है आईडी वाले पेशन्ट का होगा जो आईडी है उसका जो माइंड रहेगा वह अनकॉंसियस माइंड रहेगा इसमें इसमें अनकॉंसियस माइंड रहेगा और क्या रहेगा इसमें क्या रहेगा इसमें क्या रहेगा इसम में जो माइंड रहेगा वो कॉंचिस रहेगा और आइडी में अनकॉंचिस माइंड रहेगा अनकॉंचिस माइंड रहेगा आइडी में और आइडी में जो मिलेगा वो पलेजर मिलेगा अनकॉंचिस मैंड से क्या मिलेगा पलेजर मिलेगा इससे क्या मिलेगा इससे क्या मिले इसमें मॉरल एक स स्कूंचियस में ढ् elix रहता हे समें ऑनकोंचियस माया ड़ीख एसपूंचियस माइंड इससे क्या मुनतरत है यह रियरी टर्लटे reality दर सकते हैं इसमें reality होते है read कि इसमें क्या होतúsica reality jos कि इसमें reality मां मंदर पर कि कि यह मंदर रां और इसके एक लड़गा है इसके संग और इस लटके की शाद्य हुई और इसकी साध्य की माहे तो इसमें किस का हुआ इसमें किस तरह के से मैंटेन उन से mechanism use करते है इस चीज़ को maintain करने के लिए इसमें क्या हुआ कि यह मदर है यह सन है यह वाइफ है इसमें क्या करा इनकी नहीं नहीं साध्य होई तो सम्तिंग दस-पंदर दिन बाद इसकी वाइफ कहती है अब इसकी वाइफ अपने अर्सिदेंट से बोलती है कि आज मुझ बहुत है कि माँ चलो बाहर दिनर करूंगा तो इसकी क्या वाइफ को रहसे मां गया है Magic इस सकते हैं तो इस तरीके से यह करूँ एस तरीके से इस में यह सकते हैं लुलक tet इस에서 मुक्षभ है खालता है कि अब में किस तरीके से इन दोनों को मनाओं। अपनी मा को भी बनाफ और अपनी वाइफ को मनाओं किस तरीके से में इंको मेंटेन करो। किस तरीके से इन凌 समझाओ। तो फिर एक कुछ टाइम के बाद, फिर सम्तिंग एक दो गंटे के बाद ले कहता है, उसका लड़का कहता है अपनी वाइट से, के चलो आज हम दिनर में ही करेगे, और कल हम दिनर करने जाएगे, कोई भी मतलब कि अधर होस्पिटल में रहे इस ते कोई भी बाहनना दे के, हम बाहर दिनर करने जाएगे कल, और अपनी मागों क्या देता है, के मां हम दिनर घर पर ही करेगे, हम बाहर नहीं जाते हैं, तो इस तरीके से वो अपनी मागों को बोलता है, के मां चलो आज हम दिनर घर ही करेगे, बाहर नहीं जाएगे, तो इस तरीके से उसकी मां लड़के यूज करिए कि अपनी वाइफ को मना लिए इसको बोले इस तरीके से अपने आपको मैंटेन कर रहे कि दोनों मांजे इस तरीके को जो इन चीज़ को मैंटेन कर ले कहीं और यह लस्फोर स्रूर को है मधर कर अथ को मतलव की जो मंदर है वह सूपर और चाहिए मतलब की इसको कर जीच प्लेजर में उसने क्याओ का आजिसन Hall कैके तो पे लिदियू और है राइट-जन्च उऑsis सो करें है जो मदर TP तो इसके बाद क्या हुआ वो फिर अगले दिन गए और अगले दिन जाने के बाद उसने अपनी वाइफ को अपनी माहोगा सुबह दिक्कत हो रही है तो इसलिए मैं आज हुस्पिटल जा रहा हुए इंसमें और वहां पर दिखा कर आता है आफ जाने के बाद उसने कोई इसे क्या जरने के वाइब करने के वाईफ का सब्सक्राइब कर्मेब को पिरिश्पिस उसलिए और रुट exists नई कर दिखाने के लिए इसतरिके उसने क्लोए पन festa फेяс करने के वारी वहाँ पर उसमें लंच करा और लंच करने के बाद उसने अपनी वाइफ की बात को भी रख लिया और अपनी मा को क्यों कि वह कल नहीं ले गया और यह आज ले गया इसको पहले जरे में लिए तो इस तरीके से उसने एक मेकनिजम यूज की जिसे को बोलता है डिफैंस बेटिविन आइडि एंड सूपर यूज के बीच में एक बैलेंस को मेंटेन रखा उसको वोलते है इगो तो इसमें क्या हुआ आईडि में उसको प्लेजर मिला और सूपर इगो में उसकी जो मदर है उसको मोरलिया थिक से इसमें रिलेटी रहती है तो यह होता है इस्ट्र इसमें क्या क्या उसनिये उसने क्या कई करा हो एक बाग में गया जाने के वाग के अंदर तो उससे इसमें तो उस्ते संचा ये हैं और उसे क्या चाहिए उसे बाद गार मिलता तो उसमें क्या करना उसने जब वह दस साल का सा था रहा फिर वह सम्क्तिंग कुछ परफिए वह साल का उसकी करना इस उस उसने क्या करना हो उस बाग से जिसे वह गुजरा वहां से देखते आम है तो उसने सोचा कि आम तोड़ बट वो क्या करा है गलत बात है कि दूसरे के आम नहीं तोड़ेगा इस तरीके से उसने राइट-एंड रोग का पता लगए कि बहुत यह गलत है मैंने जो बस्टपन मे चाहिए उसमें उसको स्कूल चैनल करेगा Is तो इस तरिके से जो इस चीज को मेंटेन करके रखता है उसको बोलते ऑगो इस तरीके अगर कोई बंदा इस काम को करता है इस तरीके से जो सारे तो इस यहां पर इस तरीक भाउंड हो इस तरीके से जो उसने मैकनि list कि तो इसमे पितल बीटेट से घंड various type of mechanism use to maintain to maintain balance balance between the id and superego and superego that is called defense mechanism that is called defense mechanism defense mechanism defense mechanism के इस तरिके से उसने बहुत सारी mechanism huge की कि वो पैसे लाया उसने right and wrong का पता करा इस तरिके से वो तो उसने क्या काम करा अपनी बहुत सारी mechanism huge के रही और उस mechanism huge करने के बाद आरणी अरणी new aure 이쯤 उसी को बोलते है डिफेंस मेकनिजम तो यह हुआ कि डिफेंस मेकनिजम क्या हुआ अगर आपको इस टॉपिक में कोई भी क्लियर नहीं हो तो आप प्लीज कमेंट सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप चैनल को लाइक करें मेके स उस्चछाइब करें और आगेसा आगे भी सेज़ल सेब्सक्राइब करें और जहिसे नेक्स वीडियो में कवर अब करते हैं के टाइंक्यू